है नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल the big bull 420 पर। तो आज हम बात करेंगे NIFTY, BankNIFTY तथा कुछ STOCKS के बारे में। जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर डेली एक ARMARKET ANALYSIS video upload करते हैं, जिसमें हम जो है आज MARKET ने क्या मूवमेंट दी, आज MARKET को हम किन किन मूवमेंट्स पर अच्छा ट्रैक करके एक अच्छी ट्रेड बना सकते थे और साथ ही साथ MARKET हमें कल किन लेवल्स पर अच्छी मूवमेंट दे सकता है। तो दोस्तों, अगर आपने जो है अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप जाकर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से टाइम मिल जाए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं BankNIFTY के बारे में। BankNIFTY में आपको पता है MARKET जो है बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग चल रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, MARKET ने जो है अभी जो फ्राइडे को एक काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ जो हमारा एक रेजिस्टेंस था, जिस पर MARKET जो है काफ़ी समय से जो है कंसोलिडेशन दे रहा था। आप यहाँ देख सकते हैं MARKET यहाँ कंसोलिडेट हुआ और साथ ही साथ जो है MARKET यहाँ भी कंसोलिडेट हुआ और then MARKET जो है नीचे एक पुल बैक पे आया। देखा जाए तो MARKET ने यहाँ से एक जो है हमें डबल बॉटम CHART PATTERN बना के दिया है और साथ ही इसका ब्रेकआउट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल से दिया है। तो मैंने आपको कल MARKET में बताया था कि हमें जो है MARKET में पुट की तरफ नहीं जाना है। MARKET में या तो हम ट्रेड को अवॉइड कर देंगे अगर हमें जो है मोमेंटम पुट का मिलता है, और अगर MARKET में अगर हमें मोमेंटम पुट का नहीं मिलता और कॉल का पुट मिल, कॉल का जो है मोमेंटम मिलता है, तो मैंने आपको बताया था कि MARKET का जो फ्राइडे का जो हमारा हाई था, अगर MARKET उसके ऊपर हमें कोई भी गैप अप ओपनिंग देता है और कोई भी एक भी हमें कैंडल स्टिक पैटर्न का या किसी प्रकार का कोई सिग्नल मिल जाता है कि यहाँ से MARKET जो है ऊपर जा सकता है, तो हमें उस, उस कैंडल में या हमें जो है उस मोमेंट पे MARKET में बेझिझक बैठना है और MARKET हमें काफ़ी अच्छे लेवल बताने को तैयार था। मैंने आपको लास्ट टाइम जो है लास्ट वीडियो ARMARKET ANALYSIS में बताया था कि MARKET जो है हमें काफ़ी अच्छे लेवल्स बताने को भी तैयार है। और आप यहाँ देख सकते हैं MARKET ने जो है एक गैप अप ओपनिंग दी, then उसके बाद भी MARKET टोटली बुलिश रहा। तो दोस्तों, जो हमारा आज का MARKET है उसको हम पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर एक बार देख लेते हैं BankNIFTY का। तो मैंने आपको जो है कल का जो हमारा ARMARKET ANALYSIS video था उसमें मैंने साफ कहा था कि हमें पुट में जाना ही नहीं है। हमें जो है अगर हमारी कोई पुट की ट्रेड बन रही होगी, MARKET जो है हमें जो है एक नेगेटिव मोमेंटम या ऐसा कोई सिम्टम दे रहा होगा कि MARKET जो है नीचे जा सकता है, तो हमें वो ट्रेड अवॉइड करनी है। ओवरऑल जो है MARKET ने जहाँ पहली कैंडल जो थी MARKET की एक काफ़ी अच्छी हमें एक बियरिश कैंडल देखने को मिली। Then MARKET की अगली ही कैंडल यहाँ एक अच्छी खासी जो है ग्रीन कैंडल बनी और वो भी जो है MARKET जहाँ से ओपन हुआ उसको MARKET तोड़ के ऊपर उसका क्लोज दिया। तो MARKET की हमारी पहली ट्रेड यहीं बनती और हमारा जो स्टॉप लॉस होता, हमारा जो bullish engulfing candle stick pattern बना है इसका लो। Then MARKET का जो आप है ऊपर टारगेट किस प्रकार से आप पता लगा सकते हैं, तो MARKET के टारगेट जो है आप लेवल्स के अकॉर्डिंग देख सकते थे। पीछे जो हमारे पुराने सपोर्ट रेजिस्टेंस है उनके अकॉर्डिंग आप जो है MARKET में लेवल्स देख सकते थे। जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ एक बार।
एक मार्केट में जो है आप ये लेवल देख सकते हैं, देन मार्केट में आप यह लेवल देख सकते हैं। जो है मार्केट में आपको ये छोटे छोटे जो लेवल से दिख रहे हैं पुराने, इनके ऊपर ही मार्केट जो है पूरा बफर होता है। अगर आप यहाँ देखें तो मार्केट जो है, मैंने आपको लेवल्स बताए, यहाँ मार्केट रुका। अगला लेवल्स अगर आप देखें तो मार्केट यहाँ रुका, मार्केट का हाई आज का जो हमारा सेकंड लेवल था अड़तीस हज़ार सात सौ पिचहत्तर का, वह हमारा लेवल था। देन अगर आप देखें मार्केट यहाँ से काफ़ी अच्छी रैली बनाकर हमें ऊपर जाता दिखा, हमें कुछ नहीं अपना जो स्टॉप लॉस को ट्रेल करना था। देन मार्केट ने हमें काफ़ी अच्छा आज मूवमेंट दिया। उसके बाद मार्केट जो है एक नेगेटिव सिनेरियो में आया, मार्केट धीरे धीरे उतरा, मार्केट दिन में आते आते हमें साइडवेज भी देखने को मिला। तो हमें जो है मार्केट अगर आप देखें हमारा जो ये एक लेवल था इसके नीचे मार्केट कंसोलिडेट हुआ। उसी के साथ हम देखें तो मार्केट में अगर आप चाहते हैं तो यहाँ एक जो है हॉरिजॉन्टल लाइन लगा सकते थे। अगर देखा जाए मार्केट में तो हमें जो है नीचे हॉरिजॉन्टल लाइन लगा सकते थे कुछ इस प्रकार से। अगर आप यहाँ देखें तो मार्केट जो है इस रेंज में भी काफ़ी देर तक मार्केट अटका है। तो जैसे ही हमें इसका ब्रेकआउट मिला तो हम हमारी जो ट्रेड मार्केट में बन रही थी ओवरऑल अगर एक लॉजिकली ट्रेड बन रही थी तो हमारा जो है इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट हमारी एक काफ़ी अच्छी। तो यहाँ आप देखें तो मार्केट ने हमें काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ इसका ब्रेकआउट दिया। हमें इसके रिटेस्ट पे एक एंट्री बनती, हमारी यहाँ एंट्री बनती और जो हमारा स्टॉप लॉस होता या हमारी इसकी अगली कैंडल पे यहाँ एंट्री बनती, देन हमारा स्टॉप लॉस यह होता और मार्केट का टारगेट समथिंग आज का हाई होता ही होता। तो देखा जाए तो मार्केट उसके बाद वापस एक जो है साइडवेज जोन में चला गया, मार्केट वापस कंसोलिडेशन में चला गया। तो यहाँ ऑब्वियस बात है हमारा जो ठीका थीटा है वो डीके होता है, हमारी टाइम वैल्यू घटती है हमारे जो हमने प्रीमियम लिया है उसकी। लेकिन जब हमें मार्केट ने हमारे इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट दिया तो मार्केट यहाँ से हमें काफ़ी सही वाला ऊपर जाता हुआ दिखा और हमें जो है आज का हमारा हाई का वापस मार्केट ने लगाता हुआ दिखा। तो दोस्तों हमें मार्केट जो है कल किन मूवमेंट्स पे अच्छा, कल किन लेवल्स पे अच्छा मूवमेंट दे सकता है, इसकी बात कर लेते हैं एक बार। तो सबसे पहला जो है हमारा BankNifty में देखा जाए तो अड़तीस हज़ार जो सात सौ पिचहत्तर का लेवल अगर मार्केट जो है इसका ब्रेकआउट करता है, मान लीजिए मार्केट कल यहीं से जहाँ से आज क्लोज हुआ यहीं से ओपन होता है, देन मार्केट कंसोलिडेट करता है हमारा जो अड़तीस हज़ार सात सौ पिचहत्तर का लेवल है यहाँ, देन इसका ब्रेकआउट करता है काफ़ी अच्छी सही कैंडल के साथ, तो हम जो है हमारी उसके रीटेस्ट की जो अगली कैंडल आएगी उस पर हमारी एंट्री लेंगे। और हमें जो है मार्केट में लेवल्स देखा जाए कि मार्केट में आगे हमें कौन से लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, तो एक है हमारा जो है उनचालीस हज़ार का जो लेवल है, ये मार्केट आपको काफ़ी इजीली दिखा सकता है अगर मार्केट जो है अड़तीस हज़ार सात सौ पिचहत्तर का जो है लेवल ब्रेक कर देता है। तो दोस्तों उसी के साथ हम बात कर लेते हैं मार्केट हमें नीचे किन लेवल्स के ब्रेक होने पर मूवमेंट देगा। तो देखा जाए तो एक थोड़ा बड़ा लेवल है, लेकिन आप जो है मार्केट में पहली बात तो पुट में जाने का थोड़ा कम रखिएगा, लेकिन उसके बाद भी अगर मार्केट हमें अड़तीस हज़ार तीन सौ बत्तीस के नीचे जो है ब्रेकआउट दे देता है हमारे इस लेवल का, तो मार्केट में आपको जो है थोड़ा कॉल पुट का भी सिनेरियो देखने को मिल सकता है। उसी के साथ हम बात कर लेते हैं हमारा जो NIFTY है उसके बारे में। दोस्तों उसी के साथ अगर एक बार हम BANKNIFTY को और देखें तो यहाँ हमें एक कैंडलस्टिक पैटर्न, यहाँ हमें एक CHART PATTERN भी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि मार्केट जो है हमारी एक देखा जाए तो एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है काफ़ी सही से। अगर हम इस ट्रेंड लाइन को इस प्रकार लगा दें तो आपको क्या मार्केट हमारी ट्रेंड लाइन को फॉलो करता हुआ दिख रहा है? जी हाँ दोस्तों, मार्केट हमारी ट्रेंड लाइन को ओवरऑल एकदम एक्यूरेट फॉलो कर रहा है। और उसी के साथ ऊपर देखा जाए तो एक हमारा सप्लाई जोन बन रहा है, यह हमारा एक सप्लाई जोन। तो वैसे आप मेरे को बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि ये कौन सा एक CHART PATTERN है, इसका नाम क्या है और इसके बनने पर मार्केट जो है किस ओर जाता है। इसी के साथ हम बात कर लेते हैं हमारे अगला जो इंडेक्स है इसके बारे में। अगला इंडेक्स हमारा NIFTY है। NIFTY में भी काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग हमें सप्लाई जोन देखने को मिल रहा है। मार्केट ओवरऑल यहीं कंसोलिडेट, यहाँ से आके वापस नीचे रिजेक्ट हो रहा है। तो दोस्तों इसमें हमारा जो NIFTY का सप्लाई जोन है, अगर हमें NIFTY जो है समथिंग मार्केट का ऊपर की ओर जो है ब्रेकआउट दे देती है, हमारा जो एक काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन है, इसका अगर लेवल देखा जाए तो समथिंग अट्ठारह हज़ार उननब्बे का जो लेवल है, अगर मार्केट जो है इसके ऊपर एक भी कैंडल का क्लोज दे देती है तो आपको एक काफ़ी अच्छी ट्रेड मिल सकती है। आपको यहाँ से मार्केट काफ़ी अच्छा वो ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। वहीं मार्केट जो है हमारा एक जो यहाँ आज का डे का एक स्विंग लो था समथिंग सत्रह हज़ार आठ सौ नब्बे का, अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट नीचे की ओर देती है, हमारा जो इस लेवल है इसको तोड़ती है, मार्केट ब्रेक करता है, तो आपको हो सकता है मार्केट में काफ़ी अच्छा नीचे जाता हुआ मूवमेंट भी एक बार दिख जाए NIFTY में। तो हमारे जो NIFTY के जो मेन लेवल है वो है अट्ठारह हज़ार उननब्बे और साथ ही जो है सत्रह हज़ार आठ सौ नब्बे के। अगर मार्केट इन दोनों के बीच में रहती है तो आप जो है ट्रेड को अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट हो सकता है आपको इसमें साइडवेज देखने को मिले। तो दोस्तों इसी के साथ हम मिलते हैं अगली हमने जो है, AMARKET ANALYSIS वीडियो आएगी उसमें। और साथ ही साथ अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी सीखा है तो आप जो है हमारा इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप जो है हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और साथ ही साथ जो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप जाकर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपने अगर पूरी वीडियो देख ली है और अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो आप जो है आपका सब्सक्राइब करना बनता है। और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से टाइम मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो पर।